हालो एब्रिवन वेल्कम टू सोसल फ्रेंड आज हम डिस्कस करने वाले हैं टिपल सी के एक्जाम स्रीज से रिलेटेड कुछ बेस्ट कोश्चन और ओ लेवल का जो फ़स्ट पेपर होता है उसके लिए भी यह बहुत ही मौत अफूर है यह इस पेसल है मस वर्ट का इसमें मैं सबील डॉट एहमद डॉट 370 ठीक है आप यहां पर फालो करेंगे यहां पैसा लोगो लिखा हुआ लगा हुआ आप यहां फालो कर सकते हैं जिसे आपको लेटेस्ट वीडियो मिल जाएगा चली कोश्चन शुलू करते हैं लिखा है फ्राम वीच मिनू यू कन इंसर्ट ही इस मिनू की माद्यम से हम एडर सोंट फूटे को इनसर्ट करते हैं जो आपको पूरा एरिया देख़ ए улиस जो अपर का इससा होता है इसको बोलते ही डर ओर जो नीचे का इससा होता है इसको लते है फूटर बीस के पार्ड में हम इसको बोलते बोडी खие लग नाइस बात का ठीक है, head मतलब उपर, foot मतलब down, simple सी बात है, यह जो होता है, यह होता है insert menu में, ठीक है, question number next देखो, ठीक है, to get the symbol, dialogue box, click on the menu and choose symbol, इन में से किस option, किस menu में हम जाते हैं, जहां से हम symbol को insert करते हैं, symbol insert करने के लिए हम use करते हैं, insert command का, ठीक है, insert menu जाएंगे, वहां से हमें symbol मिलेगा, question number next, option from clipboard is used to move data from one place to another in document, इन में से किस option के बादियम से हम किसी data को move करते हैं, एक अस्तान से और paste कर देते हैं, यहां पर option होता है, cut and paste, यहांनी control x होता है, आप मैं इतना कोशन बता रहा हूँ, आप इसका screenshot ले लिया करो, ठीक है, और download करोगे, वो चीज़ आप देख नहीं पाऊँगे, बता नहीं, लेकिन इक चीज़ क्या लगना, कि जब भी देखा करो, इसके screenshot ले लो, तो वो आप कोई help करेगा, इसके screenshot लेकर क्या पढ़ लिया करो, बाद में आरम से, ठीक है, अब question number 4 लिखा है, is an option in found group, इनमें से कौन सा option है, जो found group में सामिल है, अगर stick throw की बात करें, तो ठीक है, हाँ है, replace की बात करें, तो यह editing वाले option में है, ठीक है, और यह find के हम बात करें, तो find control F होता है, और यह भी editing में है, change style इसमें नहीं है, ठीक है, इसका जो answer जाएगा, यह वाला, ठीक ठीक है, question number next, ठीक है, which of the following is graphic solution for word processor, इनमें से कौन सा option है, जो graphic solution के लिए, word, ms word में, use कहा जाता है, table को use नहीं, replace बिलकुल नहीं, दीक हो, word art का इस् किसी भी simple word को 3D word बताने के लिए, reflection देने के लिए, और यह बहुत सारे चीज़े हम, movement देने के लिए हम, use कहते है, word art का, ठीक है, question number next, देखते है, the save as allowed, इनमें से किस option के बादे हम से हम, किसी भी content को save करते हैं, first time, ठीक है, ठीक है, हम use करते है, control as, f12 क्या होता है, f12 को use हम ठीक है, f12 को use हम करते हैं, किसी भी file को rename करने के लिए, यानि save as के लिए, ठीक है, ठीक है, रंस जा हो जाएगा, यह वाला, first वाला, question number next, लिखाए कि, bullet number and numbering in is tab, जो bullet number होता है, वो होता है, home tab में, ठीक है न, तो पहले option हो जाएगा, home tab, question number next, देखो, to open a existing document, click on the, and just select it open, इन में से किस option के मादियम से हम existing document को open करते हैं, existing document मतलब जो आलरी से अपने save करके रखा, हम कहां जाते हैं, ms office जो होता है, आमरे पर न, office button, pick, accept, टूर्बय में, और document view में, ribbon में, तो हम जाते हैं, office, इस वाले option में, ठीक है, जो पहला option दीकर आपको, इसी option जाते है, ms office button में, और question number next, देखते हैं, दिखाए, cut, copy and paste, is in, group in the home tab, home menu में, जो cut, copy, paste होता है, वो किस set में होता है, वो होता है, यह होता है, clipboard में, font में, font का पुरा पुरा style होता है, page setup में, page का पुरा setup होता है, यह page layout का अंतिकर होता है, editing के बात करें, तो यह जो होता है, home menu में, जहां पे find, replace, और select होता है, ठीक है, तो इसका answer है, वो है clipboard, यह वाला answer, ठीक है, इसका screenshot अब ले लो question number next देखते हैं is used to convert from uppercase to lowercase and voice what's up इसमें से किस option के मादियम से हम किसी case को यानि uppercase होता है उसको lowercase में करते हैं uppercase को lowercase में करने के लिए हम हम use करते हैं यह वाला option lowercase ठीक है question number next pressing F8 key for three time select क्या होगा जब आप MS Word को open कर लेना ठीक है उसके कुछ लिख देना तो उसके क्या होता जब तीन बड़ एक साथ select कर वे ना click कर वे तो यह कोई sentence जो होगा एक line का वो पूरा पूरा select हो जाएगा जो एक sentence की बात होएगा अगर word की बात करें तो word होगा तो इसका जो answer हो जाएगा ना एक word होता है पूरा पूरा अख्या लगना sentence की बात होती है तो हम mouse का double click करते है न तब select हो जाता है अगर तीन बार mouse हम तीन बार click कर दें तो क्या होगा एक पूरा paragraph select हो जाता है ठीक है लेकिन F8 key की बात करें तो हम एक word की बात करेंगे एक word में मालो एक, दो, तीन, चारी यह तन्य word लिखेंगे यह पूरा पूरा select हो जाता है यह पूरा पूरा area ठीक है अगर देदे question number 4 next what is the shortcut key you can place to create copyright symbol इन में से किस option के माद्दयम से हम copyright का symbol add करते हैं ठीक है इसका answer हो जाएगा alt control plus c ठीक है तो answer हो जाएगा a question number next देखते है लिखा है कि what is the smallest and largest font size available in font size tool on formatting toolbar इन में से कौन सा option है जो सबसे smallest यह जब ms word open करते हैं तो उसमें default होता है size वो 11 होता है और सबसे जो कम size होता है उसमें smallest 8 होता है और सबसे बड़ी जो different size दिखती है वहाँ पे 72 होता है तो इसका answer हो जाएगा a question number next keyboard shortcut key for replace command is replace करने के लिए इन प्या करते है control plus h का इसका answer हो जाएगा b question number next the key stroke control i is used to देखो i से क्या करते हैं लोग i for italic होता है यहाँ पे देखो answer लिका increase font size नहीं insert line break नहीं indicate the text should be bold नहीं इस तो क्या हो जाएगा इस तो bold हो जाएगा simple sa b for bold apply italic format to selected text जी यहाँ इसका answer हो जाएगा d इसका answer हो जाएगा यहाँ जाएगा यहाँ दिया है कि save as dialog box भी open होता है ठीक है यहाँ पर answer हो जाएगा both of above question number next देखते हैं इसमें कि which of the following is not available on the ruler of MS word screen इसमें कौन सो option है जिसमें ruler is screen को show नहीं कराता है तो tap मतलब यह बात है कि इसमें से कौन सो option है जो हम page use करते हैं इसमें margin होता है ठीक होता है left वाला एक होता है right वाला एक होता है top और bottom होता है यहाँ पर दिया है right indent दो right indent होता है left indent भी होता है लोगे tap नहीं होता है top हो सकता है ठीक है यहाँ पर answer यह रहा हो जाएगा ठीक है इसका answer यह question number next देखो लिखा है 20 में which file start MS word MS word start करने के लिए आप इनमें से क्या इस्तेमाल करेंगे देखो यहाँ पर होता है हम जब भी window r press करते तो run prompt आता है ना आप हम लिखते है win word मतलब window word dot ex इस्तेमाल करते है इसका extension है किसी भी software का extension होता है वह executable file होता है इसका मतलब होता है word लिख करके search करेंगे नहीं आएगा MS word लिखेंगे बिलकुल नहीं आएगा और word 2 या 3 लिखेंगे तो बिलकुल भी नहीं आएगा तो मतलब यह है इत कहने का कि जब भी हमें MS word इस्टार्ट करना होता हम लिखते है win word यह question कई भार repeat हुआ है यह repeated question इसको आप बहुत ही important तरीके से इसको लिख लेना याद कर लेना question number next if you want to keep track of different edition of a document which feature will you use इन मेंसे किस option के माद्यम से हम किसी भी track को different edition से check कर सकते हैं यहां जो option हो जाता है addition भी होगा version भी होगा track changes इसका answer हो जाएगा all of evo question number next देखो तिका background color or effect applied on a document is not visible in इन मेंसे किस option के माद्यम से जब हम मालब हमने background लिया है background यह मेरा पास page है इनमें मैंने कोई color दे दिया है ठीके मैं चाहता है इसको जब print preview check करते हैं तो इसको background का पीछे color होता है वो नहीं लिखता है इसका answer हो जाएगा print preview ठीके question number next what is a portion of document in which you set certain page formatting option इसे कौंसा option है जिसमें हम किसी भी निश्चीत page की formatting कर सकते हैं ठीके section के माद्यम से page के माद्यम से document के माद्यम से नहीं यहां पे जो option होता है setting के बात हो रही है तो हम page setup के माद्यम से करते हैं question number next border can be applied border किसी प्लाइ किया सकता है किसी cell पे जी बिल्कुल paragraph पे text पे इन सब प्लाइ किया सकता है तो इसका answer जाएगा all of able question number next which of the following is not a type of piece margin इमें से कौंसा option है जो margin नहीं है ठीके दो left होता है right होता है top होता है बिल्कुल होता है लेकिन इसमें जो center नहीं होता है इसका answer यह wrong हो जाएगा question number next देखो what is the default left margin in MSWord तो जो हम MSWord open करते है तुसका default margin होता है जिसे अगर margin की बात कर रहना तो सुन जान से आपने यह देखा होगा पेस अपने नोटिस के कोई copy book देखा होगा यहाँ एक line खिटी होती है sorry कि यहाँ पर लाइन की तक हीचा होता है यहाँ पर और यहाँ पर gaping होता बीच में ठीके अपने आपने इसको नोटिस किया होगा कोपने copy पे तुसको margin बोलते हैं यानि इसका जो size होगा इसका c answer सही होगा ठीके अब दिखते हैं next number portrait and land escape और इनमें से कौन सा option है जो portrait और land escape यूज होता है ठीके तो हम यूज करते हैं page orientation के मादिम से हम किसी भी page को portrait और land escape करते हैं question number next है if you need to change the font word art style of a document which menu will be choose इसमें से कौन सा option यूज करेंगे इसके मादिम से font का जो style होगा वो change होगा edit का इस्तेमाल करोगे format का view का tool का तो हम जब भी इस्तेमाल करते हैं format का इस्तेमाल करते हैं इसका जो answer हो जाएगा ये वाला ये सही हो जाएगा इसका screenshot आप बिलकुल लेलना question number next है which of the following is not a font style इनमें से कौन सा option है जो font style नहीं है नहीं जो पूछे उसको बहुत अच्छे से ख्याल लखा करो इनमें से कौन सा नहीं है तो bold है हाँ italic है superscript है पता है सबको लेकर regular नहीं है तो इसका जो answer हो जाएगा regular ये question भी repetitive है कई बार question number next what happens when you click on insert picture clipart इसमें जब आप इन्सर्ट में जाते है picture पर click करते है और पर click करेंगे तो क्या option होता है insert a clipart picture into document it leads to choose clipart to insert into document it open clipart task pen जब हम click करते हैं तो यहां पर क्या होता है simple task पर नोपता है अब नोटिस के होगा इतना जो box होता है यह right side में इतना बड़ा box आता है यहां पर ठीक है ख्या लखना है इस बात का इसके बाद question number next देखो which option is not available in insert table artifact behavior इसे कौन सा option है जो insert table artifact में नहीं सामिल के आगा है जो fix column width हां कर सकते हैं artifact content बिल्कुल,artific column कर सकते हैं हां कर सकते हैं लेकिन हम window को fit नहीं कर सकते हैं खालग ना इस बात का टीक है window को बिल्कुल fit नहीं कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं